हेलो नमस्कार, मैं डॉक्टर रजनीश कुमार आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूँ। इस लेक्चर में हम बात करेंगे। हेलो नमस्कार, मैं डॉक्टर रजनीश कुमार आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूँ। इस वीडियो लेक्चर में हम बात करेंगे कि यदि आप केंद्रीय विद्यालय के थ्रू पीजीटी का फॉर्म भरना चाहते हैं तो उसकी क्या योग्यता है, उसका पे स्केल क्या है, इसके बारे में हम बात करेंगे। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि पोस्ट ग्रेजुएट टीचर के अंतर्गत कुल 12 विषयों में फॉर्म निकले हुए हैं और इसमें दूसरे नंबर पर आप देख रहे हैं कि हिंदी है। अगर इसके पे स्केल पर बात करूँ, पीजीटी के पे स्केल पर, तो इसको आप ध्यान में रखिए कि लेवल 8 के अंतर्गत है और इसको रखा गया है सैंतालीस हज़ार छः सौ से लेकर एक लाख इक्यावन हज़ार सौ रुपये तक, ठीक है। तो जैसा कि आप जानते हैं सरकारी नौकरी में पे स्केल का लेवल बनाया गया है। जैसे असिस्टेंट प्रोफेसर का आप देखेंगे तो नाइन और टेन के अंतर्गत में रखा जाता है, जबकि यहाँ पर पीजीटी का आप देख रहे हैं कि एट है। और इसका जो आप देखें सैंतालीस हज़ार छः सौ से लेकर एक लाख इक्यावन हज़ार सौ रुपये के बीच में है। अपर लिमिट जो एज है, अपर एज कितने साल तक आप फॉर्म को भर सकते हैं, तो 40 वर्ष रखा गया है, यानी कि 40 वर्ष तक के लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो अब आपके दिमाग में कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, क्योंकि कई बार कमेंट्स आता है कि इसमें एज कितनी निर्धारित की गई है, तो अधिकतम जो एज है वो 40 वर्ष तक रखी गई है। यानी कि अगर कोई विद्यार्थी परीक्षार्थी अगर 40 वर्ष तक के हैं तो वो भी इसको भर सकते हैं। बाकी सामान्य तौर से आप जानते हैं कि 21 से लेकर 40, तो न्यूनतम तो नहीं बताया गया है, लेकिन अधिकतम को यहाँ पर रख दिया गया कि वो 40 वर्ष होगा। तो इसको लेकर अब आपके दिमाग में कोई डाउट नहीं होगा। अगर बात करें इसके क्वालिफिकेशंस के ऊपर कि पीजीटी में फॉर्म अप्लाई करने के लिए क्वालिफिकेशंस क्या हो सकती हैं, तो क्वालिफिकेशंस में लिखा हुआ है कि essential qualification for post at serial number जो ऊपर दिया गया है, मतलब 1 से लेकर 10 तक, मतलब कि 1 से लेकर 10 तक का जो भी क्राइटेरिया है वो सेम है, ठीक है, सबके लिए सेम है, तो उसी को यहाँ पर इंडिकेट किया जा रहा है। और इसमें बताया गया है कि वही फॉर्म भर सकता है जो दो, यहाँ पर लिखा गया two year integrated post graduate MSc course of regional college of education of NCERT in the subject concern. तो उस सब्जेक्ट्स में एनसीईआरटी के माध्यम से वो पोस्ट ग्रेजुएट एमएससी का कोर्स किया हो, या यहाँ पर आर लिखा हुआ है, या, या अथवा।
अन्य लोग भी इसको भर सकते हैं, जिसमें लिखा गया कि masters degree from recognise university with at least 50% marks in aggregate in the following subject. यानी कि अगर आप कहीं से किसी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से एमए आपने किया है और आपका एमए में 50% तो आप इसको भर सकते हैं। और कौन-कौन विषयों में आप भर सकते हैं, जिसमें कि इंग्लिश का दिया है PGT English, PGT Hindi, PGT physics, PGT chemistry, PGT economics, PGT commerce. इसी तरीके से 10 तक जो सीरियल है वो है। तो हमें मुख्य रूप से बात करना है पीजीटी हिंदी को लेकर, और इसमें दिया है कि subject at post graduate level, post graduate level तक का कौन-कौन सब्जेक्ट होना चाहिए जिसके वजह से आप पीजीटी हिंदी का फॉर्म भर सकते हैं। लिखा है Hindi और Sanskrit with Hindi as one of the subject at graduate level. तो हिंदी या संस्कृत के साथ हिंदी एक विषय के रूप में बीए में आपकी होनी चाहिए, तो आप पीजीटी हिंदी का फॉर्म भर सकते हैं। बहुत सारे विद्यार्थियों के दिमाग में ये कन्फ्यूजन रहता है कि पीजीटी हिंदी का फॉर्म वो कब भर सकते हैं, क्या उसके साथ विषय होना चाहिए। तो यहाँ पर लिखा गया है कि हिंदी में आप एमए होना है आपको, संस्कृत के साथ एक विषय के रूप में हिंदी आपका ग्रेजुएशन के समय होनी चाहिए, ग्रेजुएट लेवल पर होनी चाहिए हिंदी के साथ संस्कृत विषय के रूप में। तो आप देख रहे हैं यहाँ पर कुछ कुछ यूपी पीजीटी की तरह यहाँ पर भी कुछ आपको देखने को मिल रहा है। कंडीशन दिया गया कि पीजीटी हिंदी, हिंदी और संस्कृत विथ हिंदी, मतलब हिंदी के साथ Sanskrit as one of the subject at graduate level, यानी कि आपने हिंदी से एमए किया है लेकिन ग्रेजुएट स्तर पर आपके विषयों में संस्कृत और हिंदी दोनों होनी चाहिए। इसलिए ये बात यहाँ पर कही गई है क्योंकि कई बार देखने में आता है कि विद्यार्थी दूसरे स्ट्रीम से रहते हैं, पहले पहले वो बीएससी इत्यादि किए रहते हैं या फिर बीकॉम इत्यादि किए रहते हैं और इसमें सफलता नहीं मिलती है, तो वो हिंदी से एमए कर लेते हैं और बाद में नेट जेआरएफ इत्यादि की तैयारी करना शुरू करते हैं, तो उसमें तो दिक्कत नहीं होती है, लेकिन पीजीटी इत्यादि जैसी परीक्षाओं में दिक्कत होने लगती है। और देखिए वही चीज़ यहाँ पर बताई जा रही है कि अगर आप पीजीटी हिंदी बनना चाहते हैं तो हिंदी से एमए होना चाहिए और ग्रेजुएट लेवल पर आ, हिंदी के साथ संस्कृत आप पढ़े हों तो इस फॉर्म को भर सकते हैं। ये तो अभी पहली क्राइटेरिया यहाँ पर देख रहे हैं ए है। अब नीचे भी कुछ और क्राइटेरिया दी गई हैं कि आप BEd or equivalent degree from a recognise university, तो आपको बीएड होना है। इसके अलावा यहाँ पर proficiency in teaching in Hindi as English medium, आप हिंदी अंग्रेजी में आ, ये सक्षम हो सकते हैं कि पढ़ाने में सक्षम हो सकते हैं। इसके अलावा एक और इच्छुक क्वालिफिकेशन है कि आपको कंप्यूटर की जानकारी होनी चाहिए। तो जाहिर सी बात है कि अगर आप सीबीटी जैसे परीक्षाओं में बैठ रहे हैं तो आपके पास कंप्यूटर के नॉलेज थोड़ा बहुत होगी, तो इसको लेकर ज़्यादा दिक्कत नहीं है। दिक्कत यहाँ पर सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन को लेकर ही ज़्यादातर विद्यार्थियों में आती है, उसको आप समझ गए होंगे। तो यदि आप पीजीटी में फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं, हिंदी में अप्लाई करना चाहते हैं, तो 40 वर्ष तक अधिकतम उम्र रखी गई है। क्वालिफिकेशंस में यही है कि 50% आपका होना चाहिए, एमए में पचास प्रतिशत होना चाहिए। पीजीटी हिंदी से भर रहे हैं तो हिंदी से एमए होने के बाद संस्कृत और हिंदी आपका ग्रेजुएट स्तर में होना चाहिए। ये नहीं कि आप बाद में स्ट्रीम चेंज करके हिंदी से एमए कर लिए हैं तो इस फॉर्म को भरेंगे तो वो वैलिड नहीं माना जाएगा। तो इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है। और बीएड होना चाहिए। बीएड के अलावा आपको हिंदी इंग्लिश में सक्षम होना चाहिए, आप पढ़ाने में सक्षम हो, आपको दिक्कत नहीं होना चाहिए थोड़ा बहुत। अगर हिंदी में है तो आपका हिंदी मजबूत होगा, बाकी इंग्लिश को इतना तो आप जानते हैं कि समझ जाएंगे, बाकी कंप्यूटर की जानकारी होनी चाहिए। ठीक है, तो ये पीजीटी हिंदी के लिए क्वालिफिकेशंस था और सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन था। उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे। इसी के हिसाब से आप फॉर्म को अप्लाई करेंगे। अब आपके मन में आ रहा होगा क्या इसके लिए सीटेट की ज़रूरत नहीं है क्या? तो आप यहाँ पर देख रहे हैं साफ साफ कहीं सीटेट का उल्लेख नहीं किया है। टीजीटी में सीटेट का उल्लेख किया गया है, जिसकी कि हम बात करेंगे। तो पीजीटी अगर भर रहे हैं तो आप निश्चित तरीके से सारी चीज़ों को समझ गए होंगे और उसके हिसाब से जाकर आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं।